जय हिंद साथियों, Shiva Educational Academy Jhansi में आप सभी का स्वागत है। आज हम देख रहे हैं Bharat Ka Pracheen Itihaas. इसमें हमारा चैप्टर दस है, Hadappa Sanskriti, सिंधु घाटी में कांस्य युगीन शहरीकरण। इसका पहले हम परिचय देखेंगे। पाकिस्तान इलाके वाले पंजाब के हड़प्पा में कांस्य युग की शहरी संस्कृति एक अग्रणी खोज थी। सन अठारह सौ तिरपन में एक महान उत्खननकर्ता और खोजी ब्रिटिश इंजीनियर ए कनिंघम का ध्यान एक हड़प्पा मोहर पर गई। हालाँकि मोहर पर एक बैल और छह अक्षर अंकित थे, लेकिन वह इसके महत्व से अनभिज्ञ रहा। हड़प्पा स्थलों की क्षमता की पहचान बहुत बाद में सन 1921 में की गई, जब भारतीय पुरातत्व दयाराम साहनी ने इसकी खुदाई शुरू की। उसी समय एक इतिहासकार आर डी बनर्जी ने सिंध में मोहनजोदड़ो स्थल की खुदाई की। दोनों ने मिलकर एक विकसित सभ्यता का सूचक माने जाने वाले मिट्टी के बर्तनों और अन्य प्राचीन वस्तुओं की खोज को संभव बनाया। सन 1931 में मार्शल के सामान्य पर्यवेक्षक में बड़े पैमाने पर मोहनजोदड़ो की खुदाई की गई। सन 1938 में मैके ने उसी जगह की खुदाई की। सन 1940 में वत्स ने हड़प्पा में खुदाई की। सन 1946 में मोर्टिमेर व्हीलर ने हड़प्पा में खुदाई की की। स्वतंत्रता पूर्व और विभाजन पूर्व काल में की गई खुदाई ने हड़प्पा संस्कृति के विभिन्न स्थलों की प्राचीन वस्तुओं को प्रकाश में लाया, जहां कांसे का इस्तेमाल किया गया था। स्वतंत्र उत्तर काल में भारत और पाकिस्तान के पुरातत्वविदों ने हड़प्पा और इससे जुड़े स्थलों की खुदाई की। Suraj Bhan, M K Dhavalikar, J P Joshi, B B Lal, S R Rao, B K Thapar, R S Bisht और अन्य ने गुजरात, हरियाणा और राजस्थान में काम किया। पाकिस्तान में एफ ए खान ने मध्य सिंधु घाटी में कोट दीजी की खुदाई की और हकरा और पूर्व हकरा संस्कृतियों की तरफ एम आर मुगल ने काफ़ी ध्यान दिया। ए एच दानी ने पाकिस्तान के उत्तर पश्चिमी सीमावर्ती प्रांत में गांधार की कब्रों की खुदाई की। अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस और इटली के पुरातत्वविदों ने भी हड़प्पा सहित कई स्थानों पर काम किया। और आगे देखेंगे हम सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार। ये देखिए सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार है हमारा। सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार, सौजन्य से भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण। आइए और आगे देखते हैं हम। अब हमारे पास हड़प्पा पर्याप्त समृद्ध सामग्री है, हालाँकि उत्खनन और खोज अभी भी प्रगति पर है। सभी विद्वान हड़प्पा संस्कृति के शहरीकरण के रूप में विकसित होने पर एकमत हैं, लेकिन हकरा घग्गर नदी के साथ पहचानी गई सरस्वती की भूमिका और इस संस्कृति के निर्माण करने वाले लोगों के बारे में अलग अलग राय है। इस अध्याय में इस पर आगे चलकर विचार किया जाएगा। सिंधु या हड़प्पा संस्कृति ताम्रपाषाण संस्कृतियों से पुरानी है, जिसका अवलोकन पहले ही हो चुका है, लेकिन कांस्य का उपयोग करने वाली संस्कृति के रूप में यह बाद की तुलना में कहीं अधिक विकसित था। यह भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी भाग में विकसित हुआ। इसे हड़प्पा कहा जाता है क्योंकि यह सभ्यता पहली बार सन उन्नीस सौ इक्कीस में पाकिस्तान के प्रांत, पंजाब प्रांत में स्थित आधुनिक स्थल हड़प्पा में खोजी गई। सिंध के कई क्षेत्र पूर्व हड़प्पा संस्कृति के मुख्य क्षेत्र बने। यह संस्कृति शहरी सभ्यता में विकसित और परिपक्व हुई, जिसका विकास सिंध और पंजाब में हुआ। इस परिपक्व हड़प्पा संस्कृति का मुख्य क्षेत्र सिंध और पंजाब में मुख्यतः सिंधु घाटी में था। वहाँ से यह दक्षिण और पूर्व की ओर फैली। इस तरह हड़प्पा संस्कृति पंजाब, हरियाणा, सिंध, बलूचिस्तान, गुजरात, राजस्थान और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के किनारे थी। यह उत्तर में शिवालिक में, दक्षिण में अरब समुद्र तक और पश्चिम में बलूचिस्तान के मकरन तट से उत्तर पूर्व में मेरठ तक फैला था।
समुद्री किनारों ने एक त्रिभुज जैसे स्थान का गठन किया जो लगभग बारह दशमलव नौ सौ छियासठ लाख वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ था, जो कि पाकिस्तान की तुलना में बड़ा क्षेत्र है और प्राचीन मिस्र और मेसोपोटामिया की तुलना में तो निश्चय ही बड़ा है। ईसा पूर्व तीसरी और दूसरी सहस्त्राब्दी में दुनिया भर में कोई अन्य संस्कृति क्षेत्र हड़प्पा जितना व्यापक नहीं था। पूरे उपमहाद्वीप में अभी तक लगभग 2800 हड़प्पा स्थलों की पहचान की गई। वे हड़प्पा संस्कृति के शुरुआती चरण, विकसित अवस्था और अंतिम चरणों में संबंधित हैं। विकसित चरण के स्थलों में दो सबसे महत्वपूर्ण शहर थे, पंजाब में हड़प्पा और सिंध में मोहनजोदड़ो, जिसका शाब्दिक अर्थ है मुर्दों का टीला। दोनों पाकिस्तानी हिस्से में हैं। वे चार सौ तिरासी किलोमीटर दूर स्थित सिंधु से जुड़े हुए थे। सिंधु में मोहनजोदड़ो में लगभग 130 किलोमीटर तक दूर तक तीसरा शहर चांदू दरो में और खंबात की खाड़ी के सिरहाने गुजरात के लोथल में चौथा शहर है। पांचवा शहर उत्तरी राजस्थान में कालीबंगा में है, जिसका मतलब है काली चूड़ियाँ। छठा शहर बनावली हरियाणा के हिसार जिले में स्थित है। यहाँ कालीबंगा की तरह दो सांस्कृतिक चरण मिलते हैं, पूर्व हड़प्पा और हड़प्पा। ये हड़प्पा काल की मिट्टी की ईंटों से बने चबूतरे, सड़कों और नालियों के अवशेषों से संबंधित स्वरूप को दर्शाते हैं। हड़प्पा संस्कृति का विकसित और समृद्ध स्तर इन सभी छह स्थलों पर देखने को मिलता है। सूतकजेंडर और सुकोतड़ा के तटीय शहरों में भी इसके प्रमाण दिखते हैं। इन शहरों की पहचान गढ़ से होती है। बाद में हड़प्पा काल के संकेत गुजरात के काठियावाड़ प्रायद्वीप के रंगपुर और रोजड़ी में मिलते हैं। इसके अतिरिक्त गुजरात के कच्छ इलाकों में बसे धोलावीरा में हड़प्पा दुर्ग और हड़प्पा संस्कृति के सभी तीन चरण दिखते हैं। ये चरण राखीगढ़ी में भी मिलते हैं, जो हरियाणा के घग्गर में स्थित है और धोलावीरा में बहुत बड़ा है। तुलनात्मक तौर पर धोलावीरा पचास हेक्टेयर में फैला है, जबकि हड़प्पा डेढ़ सौ एकड़ और राखीगढ़ी ढाई सौ एकड़ में। हालाँकि सबसे बड़ा स्थल मोहनजोदड़ो पाँच सौ हेक्टेयर में फैला है। प्राचीन समय में बाढ़ से इस शहर का एक बड़ा हिस्सा पूरी तरह नष्ट हो गया था। Thank you.